बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपने मंच पे हमें साझा किया। लेकिन राजनीतिक स्तर पे अगर इसको बात करें तो कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो कुछ सीखे नहीं होते, तो लालच की वजह से शिक्षा का स्तर गिरता जा रहा है। हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज़ नहीं थी, हमारे यहाँ इतने ज़्यादा गुरुकुल भी नहीं थे, ना के बराबर गुरुकुल थे, क्योंकि रियासतों में बंटने की वजह से हम आपस में बहुत लड़ चुके थे। और आज हम इस स्तर तक पहुँचे हैं कि हमारे पास इतने विश्वविद्यालय और इतने हैं, वो आपको बांट देते हैं, वो आपको आरक्षण के नाम पे बांट देते हैं, वो आपको जाति के नाम पे बांट देते हैं। बचा कुचा रंग, जैसे अमेरिका में लड़ाई हो रही है कि तुम गोरे मैं काला, मैं काला तुम गोरे, उस पर लड़ाई हो रही है।
नमस्कार, AIPPA के मंच पर आप सभी का स्वागत है। AIPPA यानी कि All India Progressive Politics Association, एक ऐसा संगठन जो देश में प्रगतिशील राजनीति की बात करता है, जो जाति, धर्म, व्यक्ति विशेष की राजनीति को दरकिनार करते हुए शिक्षा, स्वच्छता और रोजगार के मुद्दे को उठाने का काम करता है। आज इसी कड़ी में हमारे साथ राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे साथ निखिल जी मौजूद है, जिनसे हम बातचीत करेंगे प्रगतिशील राजनीति के बारे में। सर, AIPPA के मंच पे आपका बहुत बहुत स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपने मंच पे हमें साझा किया।
सर, देश में जो राजनीति का प्रचलन चल रहा है, जो तरीका चल रहा है, उसको आप कैसे देखते हैं? क्या सही तरीका है ये?
राजनीति की अगर स्तर पे बात करें तो सही तरीका है, राजनीति इसी को तो कहते हैं।
लेकिन सर, जैसी राजनीति हो रही है, जिन मुद्दों पे राजनीति हो रही है, मैं उन मुद्दों की बात कर रहा
किन मुद्दों पे हो रही है, जो आप सोशल मीडिया पे सुन रहे हैं या जो सरकार के सदन में सुन रहे हैं? दो मुद्दे चलते हैं आजकल तो सदन में।
हूँ। नहीं, मैं मुद्दों की बात कर रहा हूँ, जैसे बेसिक समाज के मुद्दे क्या होने चाहिए, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, वो कहीं ना कहीं अभी भी पीछे है सर।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि उस पर सदन में बात ही कहाँ हो रही है।
तो इसी संगठन को लेके मैं बात कर रहा हूँ कि मतलब आपकी संगठन है वो कैसे इस चीज़ को काम कर रही है, या फिर आप जब सत्ता में आए तो आप कैसे इन चीज़ों को टैकल करेंगे, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार को लेके आप कैसे बढ़ावा देंगे?
देखिए, शिक्षा के लिए तो सबसे पहले हमें, जैसे हम कोशिश करते आ रहे हैं अपने संगठन के माध्यम से, हम लोगों के बीच में जाते हैं और जो समाज के अंदर भ्रांतियाँ फैली हुई हैं, जैसा कि दहेज प्रथा है, सती प्रथा है, ठीक है, और लोगों के साथ शोषण हो रहा है सिर्फ मेंटल एबिलिटी की वजह से। कोई कम सोच पाता है तो उसको लगता है कि ये सही होता है, कोई ज़्यादा सोच पा रहा है तो उसको लग रहा है ये सही हो रहा है, लेकिन समाज का तो बहुत बड़ा स्तर है, समाज छोटा सा तो है नहीं। ऐसी परिस्थिति में जो जैसा चाह रहा है वैसा करने का प्रयास कर रहा है, सभी सीख ही रहे हैं। लेकिन राजनीतिक स्तर पे अगर इसको बात करें तो कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो कुछ सीखे नहीं होते और वो सीखने का प्रयास कर रहे होते हैं, तो थोड़ा कम स्तर पे काम कर पाते हैं, बाकी इसका और कोई प्रभाव नहीं है। शिक्षा का जो स्तर पहले था वो थोड़ा सा कम हुआ है, स्थितियाँ खराब हुई हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि सब कुछ जीरो हो चुका है। तभी हम शिक्षित हैं, आप शिक्षित हैं, हम सब आपस में बात कर रहे हैं, तो ये स्तर है अभी।
लेकिन सर लेकिन सर यहाँ पे गौर करने की बात ये भी है कि भारत में अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, आपका इलाहाबाद यूनिवर्सिटी है, जेएनयू है, डीयू है, दिल्ली यूनिवर्सिटी है, लेकिन विश्व के रैंकिंग पे देखें तो 500 के अंडर कोई भी नहीं आता। यहाँ की आईआईटी खड़गपुर भी 700 या 800 के बीच आता है। तो इतना स्तर कैसे गिर गया सर? एक समय में बाहर से बच्चे नालंदा यूनिवर्सिटी में पढ़ने भी आते थे, आखिर रीजन क्या हुआ इसका?
यहाँ के जो टीचर्स अपनी एबिलिटी को दिखा के लोगों के बीच में काम कर रहे थे, एक्चुअली में उनको धन तो मिलता नहीं था, उस टाइम पीरियड में धन जैसा कोई लोभ भी नहीं था। अब लोगों के अंदर लोभ बढ़ रहा है और लोभ की वजह से ऐसा हो रहा है कि वो शिक्षा पे कम ध्यान दे रहे हैं, लोभ पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। तो लालच की वजह से शिक्षा का स्तर गिरता जा रहा है। जो हमारे यहाँ पहले शिक्षा का स्तर था, जो कभी लोभ की वजह से नहीं था, वो गेन करते थे ज़्यादा और ज़्यादा लोगों को दे पाते थे, फ्री में देते थे। और आज वो स्थिति नहीं है, अब लोग कॉर्पोरेट कल्चर में आ चुके हैं, उनको पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये सैलरी चाहिए किसी को शिक्षित करने के लिए। ये मुख्य वजह है कि लोगों को परेशान किया जा रहा है अपने कॉर्पोरेट कल्चर की वजह से। तो शिक्षा का स्तर गिरेगा क्यों नहीं अगर हम पैसे के दम पे करेंगे तो।
सर, आरक्षण और धर्म पे क्या सियासत होनी चाहिए? इसके बजाय क्या शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार की मुद्दों पे चुनाव हो तो ज़्यादा बेटर नहीं होगा?
नहीं, देखिए, आरक्षण का जो मुद्दा है वो देश की परिस्थितियों को देख के दिया गया था। सैंतालीस में जो भी हम लोगों को इतिहास में पढ़ाया जाता है, जो भी हम पढ़ते हैं भीमराव अंबेडकर के माध्यम से या संविधान के माध्यम से, दोनों को अगर हम पढ़ते हैं तो हम ये पाते हैं कि उस वक्त परिस्थितियाँ खराब रही होंगी, लोगों को गलत भावना से देखा जाता रहा होगा, अमीर और ख़राब की स्थिति, क्योंकि लोग पढ़ाते नहीं थे उस वक्त। हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज़ नहीं थी, हमारे यहाँ इतने ज़्यादा गुरुकुल भी नहीं थे, ना के बराबर गुरुकुल थे, क्योंकि रियासतों में बंटने की वजह से हम आपस में बहुत लड़ चुके थे। तो उस काल को डेवलप करने में हमने अपनी जितनी भर प्रयास किया हमने किया, हमारे पूर्वजों ने किया, और आज हम इस स्तर तक पहुँचे हैं कि हमारे पास इतने विश्वविद्यालय और इतने हैं। हाँ, स्तर कम जरूर हुआ है, मैं वही बता रहा हूँ कि कॉर्पोरेट कल्चर इस वजह से स्तर कम हो रहा है, ना कि हमारे यहाँ ज्ञानियों की स्थितियाँ कम है, ज्ञानी बहुत है हमारे यहाँ।
आरक्षण की मुद्दा तो वो उन्नीस सौ सैंतालीस को हम रहने देते हैं, लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जो भी राजनीतिक दल है वो इसको लेकर, धर्म की राजनीति को लेकर सियासत पे क्यों उतर आती है सर, इसका कारण क्या है?
शिक्षा की वजह से सब कुछ तो शिक्षा पे जुड़ा है। वो आपको बांट देते हैं, वो आपको आरक्षण के नाम पे बांट देते हैं, वो आपको जाति के नाम पे बांट देते हैं। बचा कुचा रंग, जैसे अमेरिका में लड़ाई हो रही है कि तुम गोरे मैं काला, मैं काला तुम गोरे, उस पर लड़ाई हो रही है। फिर बचा कुचा जो अपने भारत की एक सबसे ज़्यादा छोटी मेंटेलिटी जिस पे आप लगातार देख रहे होगे, वो है मानसिकता महिला और पुरुष, उसी में बांट दे रहे हो। और बची कुची तो हम तिवारी तुम लाला, हम बाभन तो तुम काला, ऐसा चल रहा है इस माहौल में, जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान है। और ये सिर्फ इसलिए हो रहा है कि कॉर्पोरेट कल्चर बढ़ाना है। कॉर्पोरेट कल्चर बढ़ेगा कैसे? जब हम आपको बांट देंगे, जैसे Gupta general store, Gupta medical store, अरे गुप्ता जी के नाम पे क्यों है? धार्मिक इंसान हो, धर्म के नाम पे रख लो, अपनी जाति के नाम पे क्यों रख रहे हो? सिर्फ एक कारण है, वो कनेक्टिविटी होती है। गुप्ता जी की है तो गुप्ता जी के यहाँ से लेंगे, भैया अपने भाई हैं, ठगेंगे नहीं। वो कॉन्सेप्ट कॉर्पोरेट कल्चर है, पहले हमारे यहाँ नहीं था, अब बहुत तेज़ी से फैल रहा है। अब आपस में हम मोबाइल के माध्यम से लोगों को एक दूसरे को कनेक्ट कर रहे हैं और उसका पैसा हम कॉर्पोरेट कंपनीज को दे रहे हैं। पहले हम मिलते थे, आपस में बात करते थे, लोगों से मिलते थे, कनेक्ट होते थे, पैसा नहीं लगता था, और आज पैसा लग रहा है। सारा कुछ कॉर्पोरेट कल्चर है। शिक्षा को अगर हम नहीं बढ़ाएंगे, जिस मंच के माध्यम से हम आपको कह रहे हैं और आप भी लोगों को इसको रिप्रेजेंट करेंगे, वो सिर्फ इसीलिए कह रहे हैं, अभी भी वक्त है, प्यार के माध्यम से ही चलने की कोशिश करो। सामाजिक होना बहुत आवश्यक है हर एक व्यक्ति के लिए।
सर, वर्तमान की राजनीति में युवाओं का कितनी भागीदारी होनी चाहिए? क्योंकि अभी भी युवा कहीं ना कहीं राजनीति राजनीति से अपने आप को दूर रख रहे हैं, वो राजनीति को एक गंदी शब्द के तौर पे देखते हैं।
उसका वजह है वही, हम लोगों को बता नहीं पा रहे हैं कि असलियत में राजनीति कहते किसको हैं। नीतियों पे चल के राज करना। राज शब्द जरूर जुड़ा है क्योंकि राज से ही हमारी कनेक्टिविटी होती है, हमारे मन में जो राज होते हैं वो खुल जाते हैं, ठीक है। तो उस नीतियों का जो राज हमने पढ़ा है उस पर हम आपको बता रहे हैं। तेरह वर्षों का हमारा राजनीतिक रहा है, तो उसमें हम राजनीति को जो कनेक्ट कर पा रहे हैं आज के मन में युवाओं की वजह से, वो ये है कि हमको अपने एक समाज पे राज करना है। छात्र संघ मतलब एक हज़ार बच्चों का कम्युनिटी बेस्ड, यूनिवर्सिटी की बात करें तो बीस हज़ार बच्चों का कम्युनिटी बेस्ड छात्र संघ का हम गठन किए इसी वजह से कि हमें छात्रों का एक गुट मिलेगा, एक आदमी मिलेगा जो लड़ेगा उसके सवालों पे, लेकिन कोई लड़ नहीं रहा है। वहाँ लड़ा था जीतने के लिए, लेकिन उसके बाद वो आपके सवालों पर लड़ नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि मन में तो कॉर्पोरेट कल्चर चल रहा है। ये राजनीति का ट्रैक ही नहीं है, और जो लोग इस ट्रैक को देख रहे होते हैं उनको ये ट्रैक बहुत सही लगता है, तो उसको वो जज करते हैं और ज्वाइन कर लेते हैं। उनकी संख्या बढ़ती चली जाती है और फिर वो प्रधान, जिला पंचायत सदस्य, पार्षद, विधायक और सांसद बन जाते हैं और हमारे देश की जनता उनसे मिलना नहीं पसंद करती या मिल भी नहीं पाती। सर, हम ही से जीत के, हम ही से जीत के हमसे ऊपर बैठ जाते हैं और हमसे मिलने का समय नहीं होता। वो राजनीति का विषय है ही नहीं। राजनीति का विषय है कि अपने लोगों को आप अपने राज बताओ, अपने मन में जो राज है ना उसको सबको बताओ कि हम तुमसे इतना प्रेम करते हैं, तुम हमसे इतना प्रेम करो और फिर जिंदगी चलाओ। जिस राम राज की परिकल्पना की जाती है वो असलियत में ये राम राज्य है। ये नहीं कि टैक्स लो ज़्यादा, अट्ठारह परसेंट जी एस टी लगा दो और उसके बाद कहो कि चलो भैया राम राज्य आएगा।
सर, एक प्रगतिशील समाज के लिए किन किन मुद्दों पर राजनीति होनी चाहिए? क्योंकि राजनीति का ट्रैक अभी वर्तमान परिप्रेक्ष्य में देखें तो काफ़ी बदलता जा रहा है। मनुष्य के जो स्वर्गीय जो चीज़ें हैं उनको छोड़ के कहीं और राजनीति जा रही है।
हाँ, राजनीति का ट्रैक कॉर्पोरेट कल्चर में बदल रहा है, प्राइवेट कंपनी बनती जा रही है राजनीति। हाँ, ऐसा है, ऐसा सामाजिकता देख रही है, लेकिन ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। भारत देश है, ज्ञानियों का देश है, और जिस इलाहाबाद की धरती पे मैं बैठा हूँ, जहाँ पे जन्म लिया है, इस इलाहाबाद की धरती से तमाम महापुरुषों ने जन्म लिए हैं, ठीक है। कई प्रधानमंत्री, कई कैबिनेट मंत्री और असंख्य मात्रा में विधायक यहाँ पे बनते हैं। आप देख रहे हैं बारह विधानसभाओं का बहुत बड़ा क्षेत्र है और जनता चुनती है, सोलह करोड़ जनता चुन जाती है। एक बड़ी शक्ति का क्षेत्र है। यहाँ पे हमने जो देखा वो हम बता रहे हैं आपको। बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, जो गलत करेगा वो भरेगा, ठीक है। थोड़ा समय लग सकता है लोगों को समझने में। शिक्षा का स्तर जो गिर रहा है उससे कहीं ना कहीं ये कमी आ सकती है कि पूरी तरीके से जो हमारा सरकारी तंत्र है वो टूट जाए, पूरा कॉर्पोरेट कल्चर में बदल जाए।
लेकिन कुछ महापुरुष जिनका मैं नाम लेता हूँ हमेशा और उनका नाम लूँगा कि हमारे शहीद भगत सिंह कुछ बनेंगे और जिस दिन बनेंगे उस दिन इन सारी कॉर्पोरेट कल्चर की धज्जियाँ उड़ जाएंगी, जैसे ब्रिटानिया की उड़ गई थी, पुर्तगालियों की उड़ गई थी, मुगलों की उड़ गई थी, और इससे पहले जितने भी हमारे ऊपर राज किए सबकी स्थितियाँ खराब रहीं। तो हम लड़ने वाले लोगों में से हैं, लड़ा जाएगा और जीता जाएगा।
सर, हमारे देश में सभी राजनीतिक दल अपने आप को लोकतांत्रिक कहते हैं, लेकिन क्या उनका काम करने का तरीका, प्रचलन अभी भी लोकतांत्रिक तरीके से कर रहा है, बच रहा है? एक बूथ स्तर का कार्यकर्ता क्या ये सपना देख सकता है कि वो वहाँ का राष्ट्रीय अध्यक्ष, पार्टी अध्यक्ष अध्यक्ष बन सकता है?
हाँ बिल्कुल बन सकता है, क्षमता होनी चाहिए। लोगों ने बना भी है तमाम ऐसे आपके आ, हमारी वार्ड अध्यक्ष माननीय इंदिरा गांधी जो अब स्वर्गीय हैं, वो हमारी कभी वार्ड अध्यक्ष हुआ करती थी इलाहाबाद की, यहीं पर उनका घर था आनंद भवन में। और उसके बाद वार्ड अध्यक्ष से उन्होंने फिर शहर अध्यक्ष और शहर अध्यक्ष के बाद आज इतने बड़े स्तर पे वो पहुंची हैं, जहाँ पे मतलब सबका सपना होता है कि हमें वहाँ पहुँचना है, राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद, और उसके बाद इस देश की गौरवमयी स्थिति संसद लोकसभा का प्रतिनिधित्व करते हुए वो प्रधानमंत्री चुनी जाती हैं। तो निश्चित ही गौरव की बात है और हर व्यक्ति बनने का प्रयास करता है, जिसके अंदर क्षमता होती है वो बनता है।
लेकिन वर्तमान में राजनीतिक दल में क्या लोकतां-, लोकतंत्र अभी जिंदा है जैसे वो काम कर
हाँ बिल्कुल जिंदा है, लोकतंत्र ना होता तो हम आप बात कहाँ कर रहे होते।
वो तो लोकतंत्र जिंदा है सर, मैं कह रहा हूँ राजनीतिक पार्टी जितनी भी है वो लोकतांत्रिक तरीके से क्या अभी भी फैसले कर रही है?
सब में है। देखिए, जो नियम बने हैं, गजट्स जिन्हें हम कहते हैं कि हमारे नियमावली का एक प्रारूप है कि जब हम ट्रस्ट का निर्माण करते हैं तो हम ऐसे चलते हैं। और लेकिन सच्चाई तो ये है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनका पूरा जो आरओआई है, अगर उसको आप पढ़िएगा तो उसमें स्वतंत्रता की बात हर जगह है। तो स्वतंत्र हैं किसी भी नियम को बदलने के लिए और किसी भी नियम को बनाने के लिए, तभी तो सरकार का गठन किए हैं। सरकार बिना अकेले तो नहीं चल रही, चार पाँवों पे चल रही है, जिसमें आप भी एक स्तंभ है। तो सब लोग मिल के निर्णय लेते हैं, तो लोकतंत्र है, बिना लोकतंत्र संभव नहीं है। हाँ, कमियां हो सकती हैं, वो मैं वही बोलता हूँ ना कि क्षमता की बात, तो कमियां हो सकती हैं कि उस स्तर पे बैठा विधायक, उसके पास इतना क्षमता ना हो कि वो पूरे क्षेत्र को संभाल ले, इसीलिए तो मिल नहीं पाता अपनी जनता से। और जनता फिर कहती है यार मेरा विधायक तो आया ही नहीं, तुम्हारा विधायक नहीं है, तुम चले जाओ, तुम भी तो नहीं जाते हो। तो एक्चुअली में लोकतंत्र की परिभाषा जनता को ही नहीं पता है, सवाल पूछती ही नहीं है। सामने नाली बह रही है, पड़ोसी से लड़ लेंगे लेकिन सरकार से नहीं लड़ेंगे। ठीक है, सड़क पे एक्सीडेंट हो गया उसकी मदद नहीं करेंगे, 112 पे आधे घंटे फ़ोन जरूर लगा लेंगे। भाई समय लगता है, टेक्नोलॉजी अभी इतनी तेज नहीं हुई है कि एक इंसेप्टर पे बैठा हुआ व्यक्ति आपके पास पाँच मिनट पहुंच जाएगा। हॉलीवुड का ज़माना थोड़ी ना है कि आप टेलीविज़न पे देखिए और विजन आ गया आपका कि भाई वो उड़ के आ जाता है, ये भी उड़ के आ जाएंगे। समय लगेगा, इससे अच्छा है कि आप खुद मदद करो। और अगर लोगों के मन में ये सामाजिकता आ जाए कि पूरा समाज हमारा है, जिस भी हम समाज की वादी में रह रहे हैं, जिसे आज समाजवादी लोग अपना कह रहे हैं कि samajwadi party है, समाजवादी मन से होना पड़ेगा आपको अपने समाज के लिए। और वो जो इर्द गिर्द का आपका समाज है ना, उसको पढ़ाओ, अगर आप पढ़े हो, आप समझदार हो, तो लोगों को सिखाओ। और यही सिखाने के लिए हमने अपना राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा संगठन बनाया और लोगों से कनेक्ट होते हैं, यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों से, समाज से, छोटे-छोटे कार्यक्रम करा के। सोशल कलाकार का कार्यक्रम अभी रिसेंटली कराया था लॉकडाउन के पीरियड में, जब लोग डर रहे थे, एक दूसरे से कनेक्ट नहीं हो रहे थे, तो मैंने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे चालू किया, जिसे सोशल कलाकार का नाम दिया, कि जो घर में बैठा हुआ बच्चा है जिसके अंदर कोई भी कला है, खाना बनाना आता है तो खाना बनाओ, बात करना आता है तो बात करो जनता से, सब दिखाओ, जो भी आपका एक मंच दिया और वो एंजॉय किया और पूरा परिवार एंजॉय किया।
अपनी प्रतिभा दिखाने दिखाने का आपने एक
मैं आपको बताऊं, मेरे एक लड़की है आरती पाल, उसका नाम मैं लेता हूं हमेशा, वो बलात्कार पे बहुत ही अच्छा उसने अपना पक्ष रखा था और live रखा था मेरे पेज के माध्यम से। आप समझोगे नहीं, 19 लाख लोगों ने एक हफ्ते के अंदर उसको रीच किया और उस पर अच्छे कमेंट्स दिए। तो आज के वक्त में जनता रिलेट कर रही है अपने आप को। वक्त लगेगा, ये लोकतंत्र फिर से खड़ा हो जाएगा और जो बदलाव होगा।
वक्त लगेगा, बदलाव होगा, सर, जैसे आपने प्रगतिशील समाज के बारे में कुछ अपने विचार रखे, जैसे आपने समाज कैसी होनी चाहिए इसको लेके बताया, अगर आपको सत्ता में, सरकार में जगह दी जाती है कभी भविष्य में, तो आप किन मुद्दों पे राजनीति करेंगे, कैसे समाज को सुधारने का काम करेंगे?
देखिए, प्रयास तो ये है कि हम अपनी जनता के बीच में हैं, जो हमें सुनती है, हमें समझती है और हमारे कार्यों की सराहना करती है। हम उनको वैसे ही जैसे निःशुल्क करते आ रहे हैं, हमेशा करते रहेंगे। अगर जनता ने हमें कहा ये चीज़ कि अब हम आपको अपने विधायक के रूप में देखना चाहते हैं, तो हम ज़रूर उस पद पे जाएंगे और जाने के बाद जो शिक्षा की बातें हम अपने माध्यम से बता रहे हैं कि हम सबके लिए निःशुल्क करने की बात करते हैं, तो हम इम्प्लीमेंटेशन करेंगे अपने संविधान में और पूरी कोशिश करेंगे सदन में ले जाके इस बात को कहने की कि बदलो इस कानून को, इस कानून की अब आवश्यकता नहीं है। शिक्षा का अधिकार जब दिया गया है हमारे मौलिक अधिकार में, तो वो निःशुल्क होना चाहिए, उसका शुल्क नहीं लगना चाहिए।
सर, AIPPA भी एक ऐसा संगठन है जो प्रगतिशील राजनीति की बात करता है, हर तबके के लोगों के बीच जाके उनकी समस्याओं को सुनता है, उसको उठाने का काम करता है। इस मुहिम को आप कैसे देखते हैं?
बहुत अच्छी मुहिम है, क्योंकि हर एक व्यक्ति के अंदर ये काबिलियत नहीं है जो आपके अंदर है, ठीक है, लोगों को रिप्रेजेंट कर पाने की और ख़ुद को उनके लिए काम करा पाने की, क्योंकि आज के वक्त में लोगों के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि सबको रिप्रेजेंट कर सकें। आपके अंदर वो ताकत है, वो क्षमता है और निश्चित तौर पे ये संगठन आपका जो है बहुत आगे जाएगा। और हम लोग भी प्रयास करेंगे कि जितना हद से हद अपनी कोशिश कर सकें, अपने समाज के लोगों से आपको जोड़ सकें, उतनी कोशिश की जाएगी।
चलिए, AIPPA के साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत आपका भी धन्यवाद। धन्यवाद। एक चीज़ कहना चाहूँगा, मैं धन्यवाद और माफ़ी जैसे शब्दों को वर्जित समझता हूँ अपने जीवन में, क्योंकि धन्यवाद उनसे कहा जाता है जो अपने नहीं होते, और ये पूरा समाज अपना है। वसुधैव कुटुम्बकम की हमारी प्रतिभा है, हमने देखा है इस समाज को, तभी तो लिखा है, कुरान में भी यही लिखा है, हर एक जगह।
हम भी यही चाहते हैं सर, आप जैसे युवा हमसे जुड़े, हम और समाज के प्रगतिशील बनाने में मदद करें।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये थे हमारे साथ राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा संगठन के अध्यक्ष निखिल जी, जिनने जिन्होंने बताया हमें कि समाज कैसी होनी चाहिए, प्रगतिशील समाज में किन मुद्दों पर राजनीति होनी चाहिए। इन्होंने शिक्षा को महत्व दिया, बताया कि अगर कभी ये सत्ता में आते हैं, कभी इनके हाथ में अगर वैसे कुछ दी जाती है तो ये कैसे काम करेंगे। ऐसे ही AIPPA के साथ बने रहें। धन्यवाद।